नमस्कार, खबरों का पंचनामा में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंशिका। हम लेकर आए हैं देश दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिनके विश्लेषण के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। G20 की मेजबानी के लिए तैयार भारत, लगभग सभी मेहमान पहुंचे दिल्ली, सुरक्षा के लिए जमीन से आसमान तक रखी जा रही नजर। G20 सम्मेलन के लिए भारत पहुंचे अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन, PM Modi के साथ करेंगे द्विपक्षीय बातचीत। बैठक में 5G, 6G spectrum, predator drone सहित कई मुद्दों पर होगी चर्चा। G20 Summit के रात्रि भोज में शामिल होंगे Mamata Banerjee, Nitish Kumar और एम के स्टालिन। स्वास्थ्य कारणों के चलते भाग नहीं लेंगे एच डी Deve Gowda. सोनिया खड़गे को नहीं मिला निमंत्रण। सोनिया खड़गे को डिनर का निमंत्रण न मिलने पर भड़के Rahul Gandhi, कहा सरकार नहीं देती भारत की 60% आबादी के नेताओं को वैल्यू। यूरोप में कांग्रेस नेता ने फिर खतरे में बताया देश का लोकतंत्र। भाजपा JD (S) के बीच हुआ बड़ा समझौता, लोकसभा चुनाव के लिए 4 सीटें देने पर बनी सहमति, अमित शाह ने लगाई मुहर। और खबरों की शुरुआत में बात करेंगे भारत में होने वाले बहुप्रतीक्षित G20 सम्मेलन की। भारत G20 शिखर सम्मेलन की मेजबानी के लिए पूरी तरह तैयार हो चुका है। लगभग सभी विदेशी मेहमान भी दिल्ली पहुंच गए। G20 में आने वाले मेहमानों की सुरक्षा के लिए जमीन से लेकर आसमान तक कड़ी निगरानी रखी जा रही है। मेहमानों के लिए bharat mandapam में G20 के थीम सॉन्ग वसुधैव कुटुंबकम पर संगीत का खास इंतजाम किया गया है। G20 की मेजबानी करते हुए भारत में मेहमानों के लिए ऐसी तैयारियां की गई हैं जो आने वाले वक्त में सालों साल तक चर्चा का विषय बनने वाला है। डॉक्टर साहब, किस तरह पूरी दिल्ली को तैयार किया गया है G20 के लिए?
अविश्वसनीय है, जिस पे कोई भरोसा नहीं कर सकता था उस तरह की तैयारी की है। और तमाम जो एक्सपर्ट्स हैं वो बता रहे हैं कि जिस हिसाब से पहले भी G20 की बैठकें हुई, पता ही नहीं चलता था उन देशों को कि कब मीटिंग है, कब आया, कब गया, बैठक हो गई, खत्म हो गया मामला। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने G20 के प्लेटफॉर्म को नई ऊंचाई देने का काम किया है। यह अदर वे राउंड है।
G20 की अध्यक्षता भारत के पास आते ही G20 का महत्व बढ़ गया। ये अपने आप में बड़ी चीज है, लेकिन प्रधानमंत्री तो प्रधानमंत्री हैं। दुनिया भर के जो मीडिया, जो लीडर्स आ रहे हैं bharat mandapam में, उनको हिंदुस्तान से रूबरू कराया जाएगा। हिंदुस्तान के इतिहास, कल्चर, सिंधु घाटी सभ्यता से लेकर के अभी जो हिंदुस्तान में जो डिजिटल क्रांति आई है, ये दुनिया के लिए एक सबक होगा। दुनिया के लिए एक ऐसा विंडो प्रधानमंत्री मोदी ने तैयार किया है जिसमें एक उभरता हुआ ग्लोबल पावर पूरी दुनिया उससे झलक ले पाएगी।
जी बिल्कुल, वहीं सभी विदेशी मेहमानों के साथ साथ अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन भी भारत पहुंच चुके हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी G20 शिखर सम्मेलन से पहले अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के साथ द्विपक्षीय बैठक करेंगे। ये बैठक प्रधानमंत्री के आवास पर होगी, जिसमें GE jet engine deal, 5G और 6G spectrum, predator zone drone की खरीद सहित कई मुद्दों पर पॉजिटिव रिस्पांस देखने को मिलेगा। इसके अलावा बैठक में महत्वपूर्ण और उभरती प्रौद्योगिकियों, नागरिक परमाणु क्षेत्र में प्रगति, ऐसे मुद्दों पर भी चर्चा होने की संभावना है। डॉक्टर साहब, कल भारत कुटुंबकम में G20 सम्मेलन की शुरुआत होगी, लेकिन उससे पहले बाइडेन के साथ ये बैठक कितनी महत्वपूर्ण है?
देखिए, प्रधानमंत्री मोदी ने अमेरिका के साथ जो हिंदुस्तान के जो रिश्ते हैं उसको मैनीफोल्ड, कई गुना ज्यादा वो लेकर के चले जा चुके हैं। अमेरिका का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्टनर हिंदुस्तान बनकर के उभरा है। वो गलतियां जो पिछली सरकारें करती रही कि अमेरिका के साथ कैसा रिश्ता रखना है, कैसा नहीं रखना है, अमेरिका के साथ रिश्ते अगर आप रखोगे तो रूस नाराज हो जाएगा, चीन के साथ क्या करना है। प्रधानमंत्री मोदी और ये सरकार ने उन तमाम हर्डल्स को न सिर्फ पार किया, बल्कि एक ऐसे सिचुएशन में, एक ऐसे पोजीशन में हिंदुस्तान को ला करके खड़ा किया है कि जहां हम लोग अपने हिसाब से हिंदुस्तान के नेशनल इंटरेस्ट में हम दूसरे देशों से फैसला करवाने में कामयाब हो जाते हैं। अब पूरा यूरोप रूस को कांटे की तरह चुभ रहा है और रूस भी दुश्मन बना हुआ है पूरे यूरोप और अमेरिका के लिए। लेकिन हमारे रिश्ते देखिए तो अमेरिका के साथ जो कुछ चीजें होनी है ये पहले ही तय हो चुकी जब प्रधानमंत्री मोदी अभी अमेरिका के दौरे पे थे।
बाकी सारी चीजें फॉर्मेलिटीज हैं। द्विपक्षीय वार्ता के दौरान कई सारे डील्स के ऊपर साइन किए जाएंगे जो हिंदुस्तान को आगे बढ़ने में काफी मददगार साबित होगा।
जी बिल्कुल, एक तरफ भारत G20 शिखर सम्मेलन की मेजबानी कर दुनिया में एक कदम और रोशन भविष्य की ओर बढ़ रहा है, तो दूसरी तरफ विपक्ष अपनी घटिया सियासत से बाज नहीं आ रहा। G20 के डिनर के लिए इनविटेशन कार्ड पर इंडिया की जगह भारत लिखे होने के विवाद के बीच Mamata Banerjee, Nitish Kumar, एम के स्टालिन ने तो इस डिनर में शामिल होने पर सहमति जता दी। इसके साथ ही पूर्व प्रधानमंत्री Manmohan Singh इस रात्रि भोज में शामिल होंगे। हालांकि पूर्व प्रधानमंत्री एच डी Deve Gowda ने खराब स्वास्थ्य का हवाला देते हुए डिनर में शामिल होने से इनकार कर दिया। इसी के साथ कांग्रेस अध्यक्ष Mallikarjun Kharge और सोनिया गांधी को डिनर के लिए इनवाइट नहीं किया गया, जिसे लेकर कांग्रेस लगातार सवाल खड़े कर रही है। डॉक्टर साहब, G20 की मेजबानी भारत कर रहा है, जो केवल मोदी सरकार की जिम्मेदारी नहीं है, सबकी जिम्मेदारी है, तो फिर विपक्ष इस तरह की राजनीति क्यों कर रहा है?
देखिए, जो सवाल उठाया जा रहा है, भाई सोनिया गांधी को क्यों नहीं आपने इनवाइट किया? भाई सोनिया गांधी को किस लिए इनवाइट किया जाए? क्या जिम्मेदारी है उनके पास? वो मुख्यमंत्री हैं, लीडर ऑफ अपोजिशन हैं, किस आधार पर उनको दिया जाए? वो जमाना चला गया जब Manmohan Singh की सरकार होती थी तो कोई बड़ा लीडर आता था, चाहे वो पुतिन हो, चाहे ओबामा हो, चाहे क्लिंटन हो या लेडी क्लिंटन हो, तो सरकारी कामकाज तो अपनी जगह पे अलग, दस जनपद पे उनको बुलाया जाता था। भाई किस चीज के लिए? उस समय कौन सी संवैधानिक जिम्मेदारी थी उनके पास? तो दिक्कत यह है, कांग्रेस पार्टी को लगता है कि उनकी बपौती है, और ये जो ईर्ष्या, ये जो घृणा कि ऐसे प्रधानमंत्री मोदी के दौरान इतना बड़ा सब कुछ हो रहा है, वो कैसे हो, कैसे संभव है? तो Rahul Gandhi चले गए कि ना यहां हम रहेंगे ही नहीं। और घटियापन ये देखिए कि कांग्रेस पार्टी ने अपने तमाम मुख्यमंत्रियों को जिनको इनविटेशन दिया गया उनसे मना करवा दिया कि कोई मत पहुंचो। या I N D I A, आप ये देखिए कि किस तरीके से कांग्रेस पार्टी अपने आप को टोटली गांधी परिवार, कांग्रेस पार्टी क्या गांधी परिवार इंटाइटल समझती है। ये भोज, ये जो डिनर कल जो होना है, उसमें तमाम मंत्रिमंडल के लोग होंगे और देश भर में जितने भी चीफ मिनिस्टर हैं उन सबको बुलाया गया है। और ब्यूरोक्रेटिक की तरफ से आप ये समझिए कि जितने सचिव हैं अलग-अलग डिपार्टमेंट के, उनको इसमें इनविटेशन दिया गया है। तो भाई अगर आप चीफ मिनिस्टर नहीं है, आप मंत्री नहीं है, तो आपका नाम वैसे भी नहीं होगा।
तो ये बेकार का ऑब्जेक्शन है। दरअसल विपक्ष को समझ में नहीं आ रहा है, ये फेक न्यूज़ उड़ा रहे हैं कि भाई ये पोस्टर लग गया है, फिर बाद में माफ़ी भी मांग रहे हैं, फिर ये कह रहे हैं कि भाई गांधी को नहीं बुलाया, सोनिया गांधी को नहीं बुलाया, खड़गे जी को नहीं बुलाया, लेकिन जो है वो अडानी को आपने बुला लिया। फेक न्यूज़ फैलाया जा रहा है। ये एक हिंदुस्तान के ऑनर में ये जो G20 की जो बैठक है, इसमें तमाम लोगों को बुलाया गया है। अच्छा होता कांग्रेस पार्टी राजनीति के इस घटिया स्तर तक नहीं पहुंचती।
जी बिल्कुल, अब Mallikarjun Kharge को, सोनिया गांधी को G20 dinner के लिए इनवाइट नहीं किया गया तो इसकी भड़ास Rahul Gandhi Europe में निकाल रहे हैं। belgium में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में Rahul Gandhi ने G20 dinner में विपक्षी नेताओं को न्योता देने के मुद्दे पर जवाब दिया। खड़गे और सोनिया गांधी को डिनर का इनविटेशन न मिलने को लेकर राहुल ने इसे विपक्ष की अनदेखी करार दिया है। कांग्रेस नेता Rahul Gandhi ने रूस यूक्रेन युद्ध के अलावा चीन मुद्दे पर भी यहां अपनी बात रखी। इसी के साथ यूरोप के मंच से Rahul Gandhi ने फिर एक बार देश के लोकतंत्र को खतरे में बताया है। डॉक्टर साहब, यूरोप की टूर पर Rahul Gandhi गए हैं, लेकिन वहां भी वो भारत के मुद्दों को क्यों बार-बार उठा रहे हैं?
देखिए, वो पूरा पर्पस ही है कि G20 में पूरी दुनिया में भारत का परचम लहराएगा, तो आप क्या करोगे? प्रधानमंत्री मोदी का क्रेडिट खराब करने के लिए, देश को बदनाम करने के लिए फिर वही कि डेमोक्रेसी खतरे में है। पूरी दुनिया हिंदुस्तान की डेमोक्रेसी और वाइब्रेंट डेमोक्रेसी को, हिंदुस्तान के कल्चर, हिंदुस्तान के सारी चीजों को देखने समझने के लिए पूरी दुनिया की नजर दिल्ली में है, और ये दिल्ली छोड़ के भाग गए और वहां जाकर के ये कह रहे हैं कि डेमोक्रेसी नहीं है। भाई डेमोक्रेसी नहीं है तो ये जो तमाम जो तुम्हारे ही दल के जो कह रहे हैं, वहां जाकर के उन्होंने कह दिया भाई साठ परसेंट लोगों के ऊपर ध्यान नहीं है, उसका अनदेखी किया जा रहा है। भाई सोनिया गांधी को इन्विटेशन नहीं देने से साठ परसेंट हो गया, कांग्रेस पार्टी कब लाई साठ परसेंट वोट? बाकी जो तुम्हारे I N D I के लोग हैं, चाहे वो केजरीवाल हो, चाहे वो Mamata Banerjee हो, चाहे वो हेमंत सोरेन हो, चाहे वो स्टालिन हो, चाहे वो भगवंत मान हो, तमाम चीफ मिनिस्टर को तो बुलाया गया है। आप खुद नहीं आओ, कांग्रेस के चीफ मिनिस्टर्स को मना कर दो और उसके बाद वहां जाकर के छाती आप पीटें कि भाई लोगों को नजरअंदाज किया जा रहा है। ये तो घटिया किस्म की राजनीति है। कांग्रेस पार्टी को कोई Rahul Gandhi को समझाए कांग्रेस पार्टी से कि आप हिंदुस्तान के खिलाफ जितना आप जहर उगलोगे विदेश में, 2024 में देश की जनता सूद समेत इन सब बयानों का हिसाब किताब ले लेगी।
जी बिल्कुल, Rahul Gandhi ने फिर एक बार विदेशी मंच से भारत के खिलाफ जहर उगलना शुरू कर दिया है। आज की आखिरी खबर में बात करेंगे karnataka में भाजपा के समझौते की। karnataka में भाजपा और जनता दल सेकुलर के बीच बड़ा समझौता हुआ है। जानकारी के मुताबिक karnataka के पूर्व सीएम बीएस येदियुरप्पा ने ऐलान किया है कि भाजपा ने लोकसभा चुनाव के लिए JD (S) को चार सीटें देने पर सहमति जता दी है। उन्होंने ये भी बताया है कि गृह मंत्री अमित शाह ने इसके लिए हामी भर दी है। दरअसल JD (S) के विपक्षी गठबंधन इंडिया की बैठक से दूर रहने के बाद ही ये अटकलें लगाई जा रही थी कि ये पार्टी लोकसभा चुनाव में भाजपा के नेतृत्व वाले nda के साथ जा सकती है, जिसके बाद अब ये समझौता सामने आया है। डॉक्टर साहब, कैसे इस समझौते पर शाह की मुहर लगी?
देखिए, मोहर लग गई, ये तो पहले से ही तय था कि JD (S) जो है वो कांग्रेस पार्टी के साथ नहीं जाएगी। अब कांग्रेस पार्टी के साथ नहीं जाएगी तो और वहां पे चुनाव भी लड़ना है, ट्रायंगुलर फाइट ना हो, इस वजह से भारतीय जनता पार्टी भी चाह रही थी कि JD (S) के साथ समझौता हो जाए। समझौता हो गया। कांग्रेस पार्टी की परेशानी अब karnataka में यह है कि आप जोर शोर से karnataka की जीत को पूरे देश भर में भेजा तो रहे हो, कह रहे हो भाई हमने हरा दिया, हमने हरा दिया। अब इस गठबंधन का असर यह होगा कि कांग्रेस पार्टी karnataka में एक भी सीट जीत जाए उस पे बहुत मेहनत करने की आवश्यकता पड़ जाएगी, क्योंकि न सिर्फ अर्थमेटिक बल्कि इसका जो अलजेब्रा जो है, इसका जो बीज गणित है, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी वो फ्रंट रनर होते हैं लोकसभा के चुनाव में। तो पिछली बार भी karnataka में ऐसा ही हुआ था, BJP हारी जरूर थी, लेकिन सीटें वो ऑलमोस्ट स्वीप कर गई थी। उस वक्त JD (S) साथ में नहीं थी। अब तो JD (S) भी है, प्रधानमंत्री मोदी का चेहरा भी है, तो ये karnataka जो कहा जा रहा था कि साउथ इंडिया से BJP बिल्कुल वॉश आउट हो गई है, वो स्थिति अचानक से बदल गई है।
जी बिल्कुल, JD (S) और भाजपा के साथ आने से विपक्षी गठबंधन को बड़ा झटका लगा है। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों पर हमारे साथ आपके विश्लेषण के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में मेरे साथ आज इतना ही। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।